Hi guys, welcome you all to the channel. Matrimonial cases में दोनों पार्टी चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी सेटलमेंट हो जाए, ख़त्म हो जाए। स्टार्टिंग में तो दोनों पार्टीज चाहते हैं कि केस मैं जीतूँ तो मैं जीतूँ, but at the end of the day होता क्या है तो उसमें सेटलमेंट ही होना है और दोनों पार्टी चाहते हैं कि फिर सेटलमेंट हो जाए और सेटलमेंट किसी तरीके से हो जाए। देखिए, जो भी मैट्रिमोनियल केसेज है उसमें आज नहीं तो कल सेटलमेंट ही होना है। सेटलमेंट चाहे पैसा दे के हो चाहे किसी और तरीके से हो। तो सेटलमेंट करने के बाद जब बात आती है तो इसमें Mutual Divorce की बात आती है कि म्यूचुअल Mutual Divorce कर लेंगे। तो Mutual Divorce में किस तरीके से फ़्रॉड किया जाता है, किस तरीके से आज के डेट में फ़्रॉड करते हैं लोग, ये सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ इस video में। फ़्रॉड की मार देखिए, जब फ़्रॉड होता है तो इसमें प्रॉब्लम किसको होता है? फ़्रॉड की मार लड़का झेलता है, because लड़के को ही पैसा देना होता है। जो लड़की होती है उसे तो पैसा लेना होता है, वो रिसीविंग एंड पे होती है। तो जो हस्बैंड होता है उसे ही प्रॉब्लम झेलना पड़ता है, because पैसे तो उसके चले जाते हैं। तो इसमें प्रॉब्लम्स क्या क्या आती है, तो प्रॉब्लम सबसे पहले आता है कि बहुत सारे इसमें प्रॉब्लम्स है कुछ, जिसको मैं वन बाय वन आपको बताऊंगा। प्रॉब्लम ये आता है कि पूरा पैसा दे दिया बट लड़की सेकेंड मोशन पे अपीयर ही नहीं होती। फिर अगर दूसरा देखा जाए तो पैसा दे दिया, divorce भी हो गया, बट जो केसेस चल रहे थे ऑलरेडी और सब सारी चीज़ें 125 का चल रहा था, डीवी का चल रहा था, 498 ए का चल रहा था, वो विड्रॉ नहीं होता। फिर अगर divorce दे दिया then आपसे मेंटेनेंस वाइफ डिमांड करती है, because डिवोर्सी वाइफ के पास ये राइट होता है कि वो मेंटेनेंस आपसे डिमांड कर सके, मेंटेनेंस ले सके। आप मेंटेनेंस के लिए मना नहीं कर सकते because ये उसका राइट है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी चीज़ों को यूज़ करके बहुत सारे फ्रॉड्स किए जाते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि इन होने वाले फ़्रॉड से कैसे बचें, ये सब फ्रॉड्स कैसे होते हैं, इनसे बचने के क्या तरीके हैं, ये सारी चीज़ें आपसे मैं आज के video में डिस्कस करूंगा। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले I would like to request, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the channel, because हम आपके लिए डेली कुछ नया जजमेंट, कुछ legal अपडेट लेके आते हैं, सो that आपको आपके केस में फ़ायदा हो सके। तो अगर हम बात करें Mutual Divorce की, तो Mutual Divorce का पिटीशन फाइल होता है under section 13B Hindu marriage act. 13B के अंडर में Mutual Divorce का पिटीशन फाइल होता है और Mutual Divorce में दोनों पार्टीज़ का एग्री होना बहुत ज़रूरी है। तो जिसका भी Mutual Divorce होता है वो तो एक तरीके से आप ये कंसीडर कीजिए कि वो बहुत लकी है। Mutual Divorce में लड़की क्या करती है कि अगर म्यूचु-, अगर बहुत सारे केसेस चल रहे हैं और फिर अग्री कर लेते हैं दोनों लोग कि Mutual Divorce करने का है, तो लड़की क्या सबसे पहला कंडीशन रखती है कि Mutual Divorce का जो पिटीशन फाइल होगा वो मेरे इधर होगा, यानी जिधर मैं रह रही हूँ उधर फाइल होगा। तो लड़का क्या करता है कि ठीक है, अग्री कर लेता है कि because मैं ऑलरेडी इतने सारे केसेस फेस कर रहा हूँ, तो चलो एक केस उध-, उधर फाइल हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई हैंडल it, जैसे जैसे तैसे करके इससे सबसे पहले बाहर आऊँ।
देन दूसरा बात क्या आता है कि लड़की ये बोलती है कि जो पिटीशन है मेरा एडवोकेट रेडी करेगा, लड़का उसमें भी एग्री हो जाता है, बोलता है चलो ठीक है कोई इशू नहीं है, कैसे भी करके ये चीज़ों से बाहर आऊँ, ये चीज़ें ख़त्म हो। तो फाइल करने के लिए भी एग्री हो जाता है और जो पिटीशन किधर फाइल होना है उससे भी एग्री हो जाता है। तो जब बात आती है पिटीशन फाइल करने का, तो पिटीशन फाइल कर दिया जाता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड की जाती है, बहुत सारी चीज़ें मेंशन की जाती हैं और बहुत सारी चीज़ें इसमें से रिमूव कर दिया जाता है जो जनरली उसमें ऐड होना चाहिए। तो लड़के को ये सारी चीज़ें मालूम ही नहीं होता, लड़के के फेवर में जो पॉइंट्स होना चाहिए वो मिसिंग होता है, वो उसमें होता ही नहीं है। तो कुछ लोग ये टैक्टिक्स यूज़ करते हैं कि लड़के के सेटिस्फैक्शन के लिए एमओयू बना दिया, यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बना दिया, जिसे नोटरी करा दिया, उसको एकदम कॉन्फिडेंस में ले लिया कि देखो ये तो तुम्हारी फेवर की बात है, वो एमओयू में पूरा लिख दिया, बट वो एमओयू पिटीशन का पार्ट नहीं होता, पिटीशन में वो एमओयू नहीं होता। और जब पिटीशन फाइल हो जाता है तो फिर लड़के के लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। पिटीशन में पैसे से रिलेटेड कोई बात नहीं होता कि लड़का कितना पैसा दे रहा है, कितना देना है उसको, कोई भी चीज़ें उसमें नहीं होता। तो ऐसे में लड़का जो होता है, जो हस्बैंड होता है, फ़्रॉड का शिकार हो जाता है, बिकॉज पैस, पैसे तो उसने दे दिए, फिर भी बाद में कैसे चलेंगे ही, तो फ़्रॉड का फेस करना पड़ता है लड़के को। यानी लड़की divorce लेने के बाद भी आपसे मेंटेनेंस लेने का राइट रखती है। ऐसे में आपसे divorce ले लिया, mutual divorce ले लिया, आपसे पैसे भी ले लिए, फिर भी आपसे मेंटेनेंस का डिमांड करेगी, बिकॉज उसके पास वो राइट वैसे ही रहता है। तो ऐसे में हम करें क्या, क्या प्रिकॉशन यूज़ करें, इसका तोड़ क्या हो सकता है? तो देखिए, अगर लड़की के साइड से, अगर वाइफ के साइड से ये ऑप्शन आता है कि केस हमारे इधर फाइल होगा, मेरे सिटी में होगा, आप बोल दो ठीक है कोई बात नहीं, आपके इधर से फाइल हो, मेरे वकील साहब फाइल करेंगे, वो भी आप उस पर भी एग्री हो जाओ, बट आप ये कंडीशन रखो कि जो भी पिटीशन फाइल होगा वो आप मेरे को भेजोगे, पिटीशन फाइल होने से पहले, ड्राफ्ट होने के बाद आप मेरे को भेजोगे, एंड जो मेरा एडवोकेट साहब है, जो मेरे वकील साहब है, उनको मैं दिखाऊंगा, वो अग्री करेंगे, उसमें कुछ ऐड करना है, डिलीट करना है, वो सारी चीज़ों को देखने के बाद अगर वो अग्री करते हैं कि फाइल कर दो तब तो ठीक है, अदरवाइज़ दोनों के म्यूचुअल कंसेंट से, दोनों के एग्रीमेंट से ही पिटीशन फाइल होगा। जब तक मेरे वकील साहब उसको गो अहेड का सिग्नल नहीं देते तब तक फाइल नहीं होगा। और एमओयू पे कोई भी बात नहीं आनी चाहिए, एमओयू बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, एमओयू बना के कोई फ़ायदा नहीं है। तो एमओयू के फेवर में तो आप जाए ही नहीं, बिकॉज एमओयू का कोई फ़ायदा नहीं है, कोई कंसर्न नहीं है, कोई लेना देना नहीं है आपके Mutual Divorce के पिटीशन से। तो ये कि जब लड़की फर्स्ट, फर्स्ट मोशन पे आ जाए तो क्या होता है कि लड़की ने अगर एमओयू वगैरह ये सारी चीज़ों का नाटक करके कैसे भी केस फाइल करा दिया, फर्स्ट मोशन पे चलो आप पिटीशन फाइल हो गया, पैसे ले लिए, फिर सेकंड मोशन पे आए ही नहीं, तो आपको ये सारी चीज़ें क्लियर मेंशन कराना है उस पिटीशन में कि फर्स्ट मोशन पे इतना पैसा मिलेगा, सेकंड मोशन पे इतना पैसा दूंगा, एलिमनी मेंटेनेंस जो भी है इतना दूंगा, उसके बाद कुछ नहीं, उसके बाद सारे राइट सीज हो जाते हैं। ये सारी चीज़ें क्लियरली पिटीशन में आपको मेंशन कराना होगा। और जो पैसा दे, आप ये ध्यान रखें क्या होता है कि जब मेंटेनेंस का केस चलता है तो लोग जनरली क्या करते हैं कि अपने अकाउंट से पैसा नहीं देते, वो ये दिखाने के लिए कि मेरे पास पैसे नहीं है, ठीक है। बट जब आप Mutual Divorce के लिए जा रहे हैं तो जो भी पैसा दे आप अपने अकाउंट से वाइफ के अकाउंट में ट्रांसफ़र किया, ऐसा नहीं कि आप अपने पेरेंट्स के अकाउंट से जो लड़की है उसके फैमिली मेम्बर्स के अकाउंट में ट्रांसफ़र करा रहे हैं या फिर उसी के अकाउंट में ट्रांसफ़र करा रहे हैं फैमिली मेम्बर्स के अकाउंट से, ये प्रॉब्लम आपके लिए खड़ा हो सकता है। तो आप क्या करें कि जो पैसा ट्रांसफ़र करना है वो अपने अकाउंट से लड़की के अकाउंट में ट्रांसफ़र करें, या फिर अगर डीडी बनाना है तो डीडी बनवाए, लड़की का नाम उस पर क्लियरली लिखा होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आप ध्यान दें, किसी और के अकाउंट से नहीं होना चाहिए। फर्स्ट मोशन के बाद ये पैसा दूंगा, सेकंड मोशन के बाद ये पैसा दूंगा, सारे केसेस हटने के बाद फर्स्ट मोशन, फर्स्ट मोशन पे जाएंगे। फर्स्ट मोशन से पहले सारे केसेस विड्रॉ हो जाने चाहिए। 498 का जो केस है वो सेकंड मोशन तक विड्रॉ हो जाना चाहिए, बिकॉज जो 498 ए का केस है वो इतना जल्दी नहीं ख़त्म होता, वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसीजर होता है। तो उसके लिए आप सेकेंड मोशन तक अग्री कर सकते हैं। कभी भी पैसा ऐसा नहीं कि थर्टीन बी फाइल होने से पहले आप 50% दे दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करें। फर्स्ट मोशन में इतना, सेकेंड मोशन में इतना, ये सारी चीज़ें दे, बिकॉज फर्स्ट मोशन में 50% पैसा पार्टी ले लेते हैं, अपोजिट पार्टी जो होती है 50% पैसा लेके पिटीशन फाइल नहीं किया या फिर फर्स्ट मोशन में आए सेकेंड मोशन में आए ही नहीं, तो फंसा कौन, आप फंस गए। और फिर ऐसे Mutual Divorce कैंसिल, और जो सारी केसेज चल रहे वो केसेज एज इट इज चलते रहेंगे। 125 का, डीवी का, 498 ए का, सारे केसेज एज इट इज चलते रहेंगे। आप back to square, back to zero, आप उसी जगह पे फिर से आके खड़े हो जाएंगे पैसा देने के बाद भी। तो ये सारी चीज़ें स्ट्रेटजी के साथ फ्रॉड किया जा रहा है आज के डेट में। तो आप ध्यानपूर्वक कोई भी चीज़, कोई भी एक्शन लिए, अगर पिटीशन फाइल होता है तो फाइल होने से पहले अपने वकील साहब को दिखाया, उसे उस पर पढ़ने को बोले, उसमें जो भी चीज़ें ऐड करना है, डिलीट करना है, वो उनका ओपिनियन ज़रूर ले, अदरवाइज़ आप ऐसे फ्रॉड में फंस सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.